आज हम देखेंगे संख्याओं के मानक रूप से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, कक्षा में शिक्षक ने विद्यार्थियों को संख्या शून्य दशमलव शून्य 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 तीन पाँच छह को मानक रूप यानी Standard form में लिखने के लिए कहा। मीना ने संख्या का शून्य दशमलव शून्य शून्य तीन पाँच छह को मानक रूप में तीन सौ छप्पन गुणा दस के ऊपर घात ऋण छह इस प्रकार लिखा। राज ने संख्या को मानक रूप में तीन दशमलव पाँच छह गुणा दस के ऊपर घात ऋण चार इस प्रकार लिखा और रोहित ने संख्या को तीन दशमलव पाँच छह गुणा दस के ऊपर घात चार इस प्रकार लिखा। ज्ञात कीजिए किसने दी गई संख्या का सही मानक रूप लिखा। कुछ बच्चे संख्या के घातांकीय रूप यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म और मानक रूप में अंतर नहीं समझ पाते। वे सोचते हैं कि संख्या का घातांकीय रूप ही मानक रूप होता है। जैसे दी गई संख्या को हम इस प्रकार अलग-अलग प्रकार से लिख सकते हैं। वे देखते हैं कि मीना और राज के जवाब इनमें से है, इसलिए वे सोचते हैं कि ऑप्शन तीन सही जवाब है। चूँकि प्रत्येक घातांकीय रूप मानक रूप नहीं होता, इसलिए यहाँ ऑप्शन तीन गलत जवाब है। कुछ बच्चे यह तो जानते हैं कि अगर एक से छोटी संख्याओं का मानक रूप प्राप्त करना हो तो दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट को दाईं ओर सरकाया जाता है, ताकि संख्या को m गुणा दस के ऊपर घात p के रूप में लिखा जा सके, जहां m एक दशमलव शून्य या उससे अधिक लेकिन दस से छोटी संख्या है और p एक पूर्णांक हो। जैसे यहाँ राज ने दशमलव बिंदु को चार स्थान दाईं ओर सरकाया है और संख्या का मान समान रखने के लिए 10 के ऊपर घात ऋण चार से गुणा किया है, इसलिए यह सही जवाब है ऑप्शन एक। कुछ बच्चे ऐसा करते समय घात का चिन्ह सही रूप से नहीं दर्शाते। वे सोचते हैं कि a के ऊपर घात ऋण n और a के ऊपर घात n बराबर होते हैं। जैसे यहाँ रोहित की समझ है कि 10 के ऊपर घात ऋण चार और 10 के ऊपर घात चार समान है, लेकिन यह गलत समझ है क्योंकि 10 के ऊपर घात ऋण चार मतलब शून्य दशमलव शून्य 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 एक और 10 के ऊपर घात चार मतलब एक शून्य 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 शून्य, यानी कि ऑप्शन दो भी गलत जवाब है।
ध्यान रहे, ए के ऊपर घात ऋण n और ए के ऊपर घात n बराबर नहीं होते। उदाहरण के लिए आठ के ऊपर घात ऋण तीन बराबर एक बटे आठ गुना आठ गुना आठ बराबर एक बटे पाँच सौ बारह, जबकि आठ के ऊपर घात तीन बराबर आठ गुना आठ गुना आठ बराबर पाँच सौ बारह। क्या दोनों स्थितियों में परिणाम बराबर है? नहीं, इसलिए ए के ऊपर घात ऋण n और ए के ऊपर घात n बराबर नहीं होते। मिथ्या धारणा दो, टैंक ए की अनाज भंडारण क्षमता यानी स्टोरेज कैपेसिटी तीन लाख ग्राम है और टैंक बी की अनाज भंडारण क्षमता दो लाख किलोग्राम है। दोनों टैंकों की भंडारण क्षमता की तुलना कीजिए। यहाँ टैंक ए की भंडारण क्षमता है तीन लाख ग्राम और टैंक बी की भंडारण क्षमता है दो लाख किलोग्राम। दोनों टैंकों की भंडारण क्षमता की तुलना करनी है। कुछ बच्चे ये देखते हैं कि टैंक ए की भंडारण क्षमता तीन लाख यानी कि तीन गुना दस के ऊपर घात पाँच है और टैंक बी की भंडारण क्षमता दो लाख यानी दो गुना दस के ऊपर घात पाँच है। बच्चों का ध्यान इकाई की तरफ़ नहीं जाता, उनका ध्यान केवल संख्याओं पर होता है और जैसे कि तीन गुना दस के ऊपर घात पाँच संख्या दो गुना दस के ऊपर घात पाँच से बड़ी है, इसलिए उन्हें लगता है कि टैंक ए की भंडारण क्षमता टैंक बी से ज़्यादा है, अतः वे पहला विकल्प चुनते हैं, जो कि गलत जवाब है। हमें संख्याओं की इकाइयों पर ध्यान देना आवश्यक है। यहाँ पर टैंक ए की अनाज भंडारण क्षमता ग्राम में है और टैंक बी की अनाज भंडारण क्षमता किलोग्राम में है। तुलना करने के लिए दोनों संख्याओं की इकाई समान होनी चाहिए। हमें ज्ञात है एक किलोग्राम बराबर हज़ार ग्राम, यानी कि दस के ऊपर घात तीन ग्राम के बराबर है। अतः दो गुणा दस के ऊपर घात पाँच गुणा दस के ऊपर घात तीन बराबर दो गुणा दस के ऊपर घात आठ होता है, अर्थात टैंक बी की भंडारण क्षमता दो गुणा दस के ऊपर घात आठ ग्राम है, जो कि तीन गुणा दस के ऊपर घात पाँच ग्राम से ज़्यादा है। इसलिए विकल्प दो सही है। तो आज हमने देखी संख्याओं के मानक रूप से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।